Hello students, welcome to Magnet Brains. यहाँ पर आ गए हैं हम अपने गद्य खंड का नया Chapter लेकर। गद्य खंड यानी कि स्पर्श में जो हमारे दो पार्ट दिए हैं उसका हम ये Chapter पढ़ रहे हैं। Chapter है हमारा shukr Taare Ke Saman. इसके राइटर हैं स्वामी आनंद जी। स्वामी आनंद जी ने हमें इसको यहाँ पर बताया है। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छे लेखक जिनका वर्ड जो कलेक्शन है उनका, जब वो चीज़ों को लिखते थे तो उनकी लिखाई और उनके जो लिखने के लिए जो वर्ड्स चूज करते थे वो कितने अच्छे होते थे, उन्हीं के लिए शुक्र तारा जो है उन्होंने बोला। हिंदी साहित्य में वो एक शुक्र तारे के समान थे। शुक्र तारा होता है ना, आसमान में सबसे तेज चमकता है, उसी तरीके से इनके शब्दों का जो चुनना था वो जो है एकदम अलग था, इसीलिए इनको शुक्र तारा बोला गया। ये कौन थे हमारे? महादेव भाई देसाई जी, जिनके शब्दों का चयन बहुत ही अच्छा था। और उनके बारे में हम जानना शुरू करते हैं कि स्वामी आनंद जी ने हमें यहाँ पर क्या बताया है उनके बारे में। आकाश में शुक्र तारे का कोई जोड़ नहीं है, यानी कि शुक्र तारा बहुत अच्छे से चमकता है, बहुत तेजी से चमकता है, उसके कोई भी तारा उसकी बराबरी नहीं कर पाता। शुक्र को चंद्र का साथी माना जाता है, यानी कि चंद्रमा चमकता है और उसी की तरह शुक्र तारा भी आसमान में, जैसे चंद्रमा तो बहुत तेज चमकता है, फिर उसी के जोड़ का चमकता है शुक्र तारा। तो यहाँ पर आते हैं, उसकी आभा प्रभा बेजोड़ मानी जाती है, मतलब जो वो बिखेरता है वो बहुत तेज अच्छी मानी जाती है, उसका कोई जोड़ नहीं है। लेकिन इसके आकाश में ठहरने का समय काफी अल्प होता है, मतलब ये आकाश में बहुत कम देर के लिए हमको दिखाई देता है। भारत की राजनीति अथवा स्वतंत्रता आंदोलन के क्षेत्र में शुक्र तारे की भांति अपनी चमक दिखाने वाले व्यक्तित्व का नाम था महादेव भाई देसाई। मतलब भारत की राजनीति और स्वतंत्रता में उन्होंने सबसे अच्छा जो है वो रोल निभाया था। कौन थे वो? महादेव भाई देसाई। महादेव भाई देसाई का गांधी जी से संपर्क 1917 में हुआ। इनकी इतनी ख्याति फैली कि देश के कोने-कोने में इनके गुणों की चर्चा होने लगी। मतलब ये इतने ज्यादा फेमस हो गए कि देश के हर कोने में इनकी ख्याति इनके बारे में बोले जाने लगा। महादेव देसाई को संक्षेप में एमडी कहा जाने लगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको महादेव तो एमडी, तो इसलिए उसका शॉर्ट फॉर्म क्या कर दिया गया था, एमडी कहा जाने लगा। गांधी की प्रेम की छांव में रहने के कारण एक दिन ऐसा भी आया कि एमडी सबके लाडले बन गए। अब वो क्या होते थे, गांधी जी के संपर्क में सबसे ज्यादा रहते थे, तो अब हर जगह जहां गांधी जी जाते, साथ में जाते, तो उनकी ख्याति साथ में रहने से भी बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही थी।
भारत में उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था। मतलब जो वो अक्षर लिखते थे, जो चीजें लिखते थे, उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता था। वो जिस जोड़ से लिखते थे कोई उनका मुकाबला नहीं कर पा रहा था। वायसराय के नाम जाने वाली गांधी जी के पत्र हमेशा महादेव भाई देसाई की लिखावट में ही जाते थे। यानी कि गांधी जी वायसराय को जितने भी पत्र लिखते थे, जितनी एप्लीकेशंस हों, कोई भी लेटर्स हों, वो सभी महादेव महादेव भाई देसाई के हाथों से लिख के ही जाया करती थी। उन पत्रों को देख देख कर दिल्ली और शिमला में बैठे वायसराय लंबी सांसें लेने लगते थे। कहने का मतलब वो जिस तरीके से लिखते थे, उनकी लिखावट, उनके शब्दों का चयन ऐसा होता था कि बड़े बड़ों के पसीने छुड़ा दें, कि उनमें इतना वजन होता था उनकी बातों में कि जो लोग जब उनके उनके पत्रों को पढ़ते थे, उनकी लिखावट को, तो मतलब उनके हाथ पैर कांपने लगते थे, ऐसी लिखावट उनकी होती थी। बड़े बड़े सिविलियंस और गवर्नर कहा करते थे कि सारी ब्रिटिश सर्विसों में महादेव के समान अक्षर लिखने वाला खोजने पर भी नहीं मिलता। मतलब सिविलियंस और जितने भी गवर्नर्स जनरल, जितने भी पहले फौज में जितने लोग होते थे वो, और सिविलियंस मतलब जो ऐसे नॉर्मल रहते हैं, सभी लोग कहते थे कि महादेव के तरीके से लिखने वाला हम ढूंढेंगे भी तो हमें नहीं मिलेगा, वो ऐसा बेजोड़ लिखते हैं। यहाँ पर लिखने का तरीका का मतलब राइटिंग से नहीं है, यहाँ पर उनके शब्दों के चयन से है कि शब्दों का चयन उनका ऐसा रहता था कि जो है सामने वाला उनका कायल हो जाता था। उनका शुद्ध और सुंदर लेखन पढ़ने वालों को मंत्रमुग्ध कर लेता था। एकदम शुद्धता होती थी और लिखावट भी बहुत सुंदर होती थी। जो कोई भी उनको पढ़ता था वो देखकर एकदम चकित रह जाता था कि कैसे इतना सुंदर और इतने अच्छे शब्दों में कोई लिख सकता है। लेखक कहते हैं, प्रथम श्रेणी की शिष्ट संस्कार संपन्न भाषा और मनोहारी लेखन शैली की ईश्वरीय देन महादेव जी महादेव जी को मिली थी। मतलब कहने का मतलब सभी लोग बोलते थे, लेखक ही कहते थे, यानी कि लेखक भाई लिखने हमारे यहाँ साहित्य में जितने भी लोग लिख लिखते हैं वो उनको हम लोग अच्छा मानते हैं कि ये जिस लैंग्वेज में लिख रहे हैं हम लोग को समझना कभी कभी शुद्ध लैंग्वेज इतनी समझना मुश्किल हो जाती है। तो वो लोग भी इस चीज़ के कायल थे कि महादेव जी जैसा लिखने वाला शायद हम भी नहीं लिख पाते, वो जैसा लिखते हैं। ये लेखकों का मानना था। कैसा? प्रथम श्रेणी की शिष्ट, यानी कि उनकी लैंग्वेज इतनी, आप जब पढ़ेंगे तो जैसा लगेगा हमको बहुत आदर मिला, शिष्ट लैंग्वेज रहती थी, अव्वल दर्जे की, मतलब उससे ऊंचा आप कोई सोच नहीं सकता, इतना अव्वल लिखते थे। संस्कार संपन्न भाषा, मतलब आपसे किसी भी तरह की अभद्र लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इतनी अच्छी और प्यारी लैंग्वेज करेंगे कि आप उनकी लिखावट के कायल हो जाएंगे, क्या आदमी है, मुझे इतनी ज्यादा उसने इज्जत दे दी, इस तरीके से रहता था।
मनोहारी लेखन शैली, लेखन शैली का मतलब लिखने की जो शैली थी, यानी कि एक शब्द, एक वाक्य के बाद दूसरे वाक्य का जो चयन होता था वो ऐसा होता था कि पढ़ने वाला ये सोचता था कि कहाँ से शुरू होकर कहाँ ये सब खत्म हो रहा है, हमें समझ में नहीं आता। वो शैली इतनी अच्छी लिखते थे। तो महादेव जी को ये वरदान मिला था, ईश्वर का वरदान था कि वो किस तरीके से लिख लेते हैं। महादेव भाई देसाई का आदर्श जीवन हमारे लिए अनुकरणीय है। मतलब उनका जो जीवन है उसे हमें अनुकरण करना चाहिए, उनके बारे में जाने और उनके जैसे जीवन जीने की हमें कोशिश करनी चाहिए। लेखक ने महादेव भाई देसाई के व्यक्तित्व को शब्दबद्ध कर कहा है, यानी कि लेखक ने, स्वामी आनंद जी ने उनके जो जीवन को है उसको शब्दबद्ध किया है, मतलब शब्दों में लिखकर कहा है। उनकी निर्मल प्रतिभा उनके संपर्क में आने वाले व्यक्ति को चंद्र शुक्र की प्रभा के समान दूधों नहला देती थी। यानी कि जैसे अब वो हैं, उनके संपर्क में हम आए, जैसे हम उनसे कुछ सीखने जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, शुक्र तारा, वो शुक्र तारे थे तो हम चंद्रमा के समान हो जाएंगे, कि उनकी रोशनी थोड़ी बहुत हमारे अंदर आ जाएगी और हमारे अंदर भी उनकी जैसी थोड़ी प्रतिभा के कण आ जाएंगे। उनके जैसे तो नहीं आ पाएंगे लेकिन थोड़े आ जाएंगे। तो कहने का उनका मतलब है कि दूध से नहला देना, यानी कि उनकी प्रकाश से हमने यहाँ पे दूध से नहला देने का मतलब है कि उनके ज्ञान के प्रकाश हमारे ऊपर भी पड़ जाता, मतलब कुछ चीजें हमें भी सीखने को मिल जाती। उनमें सराबोर होने वाले के मन में उनकी इस मोहिनी का नशा कई दिन तक उतरता ना था। मतलब अब उनके संपर्क में जो लोग आते थे उनसे इतने ज्यादा प्रभावित हो जाते थे कि उनसे जब अलग होकर अब निकलते थे, कुछ दिन बाद तो उनसे अलग होना ही, जब उनसे अलग होकर निकलते थे तो उनकी जो प्रभाव शैली होती थी उससे बहुत दिन तक उनके बारे में उनका प्रभाव उन लोगों के ऊपर बना रहता था जो उनके संपर्क में आते थे। महादेव का समूचा जीवन और उनके सारे कामकाज गांधी जी के साथ एक रूप होकर इस तरह गुथ गए थे कि गांधी जी से अलग करके अकेले उनकी कोई कल्पना ही नहीं की जा सकती थी। मतलब महादेव जी और गांधी जी दोनों आपस में इस हद तक मिलजुल चुके थे, हमेशा हर कार्यशैली हर जगह, कि कोई भी जो है महादेव और गांधी जी को अलग-अलग नहीं कर पाता था। अगर कोई सोचता था तो गांधी जी को सोचता था तो साथ में महादेव को जी, जी को जरूर सोचेगा, और कोई अगर महादेव जी को सोचता था तो साथ में गांधी जी को भी जरूर सोचता था। मतलब इन दोनों को जब भी कोई सोचा जाता था एक दूसरे के साथ ही सोचा जाता था, कभी अलग करके कोई सोच नहीं पाता था, उनकी कल्पना ही नहीं की जा सकती थी। यह पाठ एक ऐसे व्यक्ति के जीवन परिचय के लिए तैयार किया गया है जो अत्यंत महत्वपूर्ण होते हुए भी गुमनाम रहा। मतलब हमारे स्वाधीनता संग्राम में इन्होंने बहुत ज्यादा भाग लिया, बहुत महत्वपूर्ण थे, क्योंकि एक से एक पत्र लिखना, सरकार को हिला देने जैसे कार्य इन्होंने किए, मगर तब भी वो गुमनाम रहे। मतलब आज हम लोग उनके बारे में ज्यादा कोई जानता ही नहीं है।
अतः ऐसे चरित्र को सर्वसक्षम उजागर करने की अपेक्षा को लेखक ने निश्चित रूप से पूरा किया है। मतलब लेखक ने उनके परिचय देकर हमें यहाँ पर उनके बारे में समझाने का बहुत हद तक प्रयास किया है कि वो कैसे व्यक्ति थे, उन्होंने किस तरीके से हम लोगों के लिए कितना ज़्यादा कार्य किया। हम और एकदम से वो गुमनाम हो गए, उनके बारे में आज नहीं जानता। गांधी जी के बारे में सभी जानते हैं, लेकिन उनको इतना सपोर्ट करने वाले महादेव जी के बारे में कोई नहीं जानता। तो इस पार्ट में हमने बहुत हद तक जो है जो है महादेव भाई देसाई के बारे में पढ़ा और जाना। उनको क्यों जाना, वो क्यों फेमस हुए, उनकी भाषा शैली, शिष्ट भाषा शैली की वजह से, उनके लेखन शैली की वजह से, उनके हेड राइटिंग वजह से। तो ये जब सब चीज़ें जो होती हैं बहुत ही मुश्किल से मिलती हैं और महादेव जी के ऊपर ईश्वर की कृपा से उन्हें ये वरदान बहुत अच्छे से प्राप्त था। तो यहाँ हमने एक अपने देश के एक शुक्र तारे के बारे में जाना, जिसने चमक, जिसकी प्रभा में हम आज भी चमक रहे हैं। मतलब उन्होंने स्वाधीनता संग्राम में इतना अहम भाग पार्ट लिया और हमें बहुत ज़्यादा फायदा दिखाया। तो उनकी प्रभा हमारे ऊपर पड़ी क्योंकि हमने भी स्वाधीनता उन्हीं की वजह से प्राप्त करी। तो इस तरीके से इस पार्ट में हमने बहुत हद तक महादेव जी के बारे में जाना। अब अपने Next Video में हम आपके लिए इसके प्रश्नोत्तर लेकर उपस्थित होंगे और इनके बारे में आप और जानने का प्रयास कीजिए, इससे आपको बहुत अधिक फायदा होगा आपकी पढ़ाई और लिखाई में। Okay, bye bye.